आओ, आओ मैदान में, आईए महरबान, खांदान, आमिर खान, इस शो में जिसे हम कहते हैं, ये क्या बक्वास है? जी हाई ये वही शो है जहाँ पर हम इस हफते की सबसे उंदा बक्वास को देखते हैं और उसे अपने बक्वास रेटिंग पर एक बढ़िया बक्वास रेटिंग देते हैं आई ये शुरू करते हैं सबसे पहली बक्वास हमें आती है लिबरल्स के प्यारे और चहेते और दुलारे असदुदीन ओवेसी से जब वो अपनी शपत ले रहे थे पार्लिमेंट में MP बनने के बाद तब उन्होंने बड़ी एक दिल्चस्प बात बोली उन्होंने अल्ला का नाम नेले के साथ-साथ जैभीम भी बोला अच्छा जी जैभीम तो ये दलितों और मुसलमानों के बीच में एक भाईचारा बनाने की कोशिश है एक लव एंड बरदर हुड बनाने की कोशिश है लेकिन दुरभाग के से दो चीजे थोड़ी सी problematic हैं इसमें पहली चीज problematic ये है कि भई जादातर दंगे जो हिंदू-Muslim के होते हैं भारत में वो जादातर lower caste और मुसल्मानों के बीच में होते हैं ब्राम्मनों और मुसल्मानों के बीच में नहीं होते हैं पहला भाई चारा तो हमें जड़ा वहां समझा दीजे भई और दूसरी बात क्योंकि ये जाए भीम बोल रहे थे तो obviously ये भीम राओ अंबेडकर की बात कर रहे थे तो देखते हैं कि भीम राओ अंबेडकर जी ने इसलाम के बारे में भई कहा क्या था अंबेडकर जी ने कहा था कि इसलाम के हिसाब से मुसल्मानों और नौन मुसलिम्स के बीच में एक बहुत बड़ा अंतर है इसलाम का जो ब्रदर हुड है वो सारे इनसानों का ब्रदर हुड नहीं है वो जो उम्मा है वो सिर्फ और सिर्फ मुसल्मानों के लिए है अपना भाई या अपना परिवार नहीं मानने देगा क्योंकि इसलाम के हिसाब से इसलाम सबसे उपर है और जो मुस्लिम नहीं है वो उनके दुश्मन है अफसोस हो वे सी जी पता नहीं किसको बेवकू बनाने की कोशिश कर रहे हैं प्त साल निकाल दिये इन्हों नहीं इसी बेवकूफी में है इसी सूर्दो सेकलरिजम में जब कोई आपर कास्ट डलित के ओपर अत्याचार करता है तो दलित हिंदू नहीं है अगर हिंदू और मुसलिम में रायट होती है और हिंदू दलित हुआ तब वो दलित हिंदू है मतलब लिबरल्स हमेशा 24 गंटे कन्फ्यूज ही रहते है दलित है क्या हिंदू है के नहीं अरे भीया डिसाइड करके हमें भी बता दो बाकी ये बेवकूफी आपके पिछले 5 साल कितनी काम आई थी वो तो हमने देखी ली थी तो भीया इसी तरह से बेवकूफीया करते रहो और 2024 में भी फिर देख लो क्या होने वाला है तो इस उम्दा बक्वास को हम देंगे 4 आट ओफ 5 कन्हिया कुमार काफी उम्दा थी काफी बड़िया थी गुड स्टार्ट और दूसरी खबर ये आती है हमें खाइबर पखतून ख्वासे पाकिस्तान में अब देखिये पाकिस्तान के पास पाईसे है नहीं तब दिली करना चाहते हैं नया पाकिस्तान लाना चाहते हैं पता नहीं कैसे लाएंगे ये तो किसी को नहीं पता लेकिन entertainment अभी भी आता है पाकिस्तान से कभी कभी तो ये खबर आती है खाइबर पक्तून खुआ से जहां पर लोकल पी टी आई गवर्मेंट की एक प्रेस कॉन्फरेंस हो रही थी और आप देख लीजे कि उस प्रेस कॉन्फरेंस में क्या हुआ तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि भाई प्रेस कॉन्फरेंस में फेस्बुक पर ये लाइव स्ट्रीम कर रहे थे और बिचारे किसी ने कैट फिल्टर लगा दिया उनके उपर और लाइव चैट में भी लोग आकर कह रहे थे कि अरे यार फिल्टर हटा लो बंदा बिल्ली बना हुआ है फिर कहता है खुदा PTI SMT वालो को एदायत दे क्या यारे बहुत अनिसलामिक चीज़ है क्या करते हो तुम लोग है तो ये मैंने काफी एंजॉई किया और पाकिस्तान को मैं थैंक यू बोलना चाहता हूँ इस इंजॉईमेंट के लिए थैंक यू बेरी मच और इस बक्वास को हम देंगे थ्री आट ओफ फाइव राखी सावंत और अगली न्यूज भी पाकिस्तान से आती है अरे वाह डवल एंटर्टेन्मेंट तो ये न्यूज भी इंटरिस्टिंग थी क्योंकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो है इमरान खान उन्होंने एक कोट शेर किया था एक पोएम शेर की थी जो उन्हेंने कहा था कि भाई ये खलील जिबरान की पोएम है लेकिन लोगों ने फिर उन्हें पताया कि चाचा जान, ये खलील जिबरान की पोएम नहीं है, ये रबिंदरनाट टेगोर की पोएम है, ये इतने अरबाईज हो चुके हैं बिचारे लोग, कि इनको रबिंदरनाट टेगोर भी खलील जिबरान समझ आता है, अब इमरान खान से जो गलती हुई, उस गलती को सपोर्ट क देखेंगे तो आपको ये समाज आ जाएगा कि ये इमरान खान नहीं है ये actually सचिन तंदुलकर की फोटो है तो लोगों ने सोचा कि भई अब हम इनको सच बताएं कि अब हम इनको ट्रोल करें आपको क्या लगता है लोगों ने क्या किया आपको सही लगता है तो उस ट्वीट में जो रिस्पॉंस दिये गए है काफी कमाल के है स्किन डॉक्टर ने कहा उसी तरह से ये सर डॉनल ब्रैडमेन है जो पविलियन वापस जा रहे है आफ्टर स्कोरिंग ड़क ओपन लेटर ने दिखाया ये रोजर फेडरर और विन डीजल है मैंने भी पोस्ट किया कि दोस्तों ये देखी ये मैं हूँ जब मैं रेयल मडरिट के लिए खेलता था और 2001 में मैंने चैंपियन्स लीग में लेवर्क्यूसन के खिलाफ गोल दगाया था और फिर ये मुहमद यूसुफ सकले मुश्टाक साइद अन्वर राशिद लतीफ वकार यूनिस फोटो ही फोटो ही इन जमाम उलाक फॉर्मर पीम नवाज शरीफ in 2009 और फाइनली पीम इमरान खान विद यूथ आईकॉन बिलावल भुटो वो ट्वीट और उसके रिस्पॉंस अगर आप जाके पढ़ ले मदा आजाएगा आप तो ये काफी उम्दा बक्वास थी और सिर्फ जो रिस्पॉंसें इस ट्वीट में वो इतने कमाल के थे कि सिर्फ उसी के वज़े से मुझे देना पड़ेगा इस मीम को 4.5 आट और 5 विन डीजर और कहा जाता है ना कि भई देखिए दोस्ती बड़ी जरूरी चीज़ है लाइफ में दोस्त होना बहुत जरूरी है बंदे की लाइफ सेट हो जाती है अगर उनके पास अच्छे दोस्त हो तो लेकिन कभी कभी ना यार दोस्त ऐसे होते है कि हमें लगता है कि अगर ऐसे दोस्त हो तो दुश्मनों की क्या जरूरत है यार बेचारे राहूल बाबा उनके साथ भी यही दुर्भाग्य हो गया एक आर्टिकल निकल कराया है जिसमें कहा गया है कि राहूल की जो अपनी खुद की टीम थी उन्हेंने राहूल को काफी बर्गला के रखा हुआ था उन्हेंने राहूल को काफी भटका के और बहला फुसला के रखा हुआ था बही PM तो वही बनने वाले हैं राहुल जी जो है वो बेचारे आप समझ सकते हैं काफी भोले टाइप के इंसान है वो काफी बहग भी गय इस बात से और उन्होंने तो पूरा मान रखा था कि बही PM तो वही बनने वाले हैं प्रवीन चक्रवर्ती जो कि भई राहुल गांदी के सबसे ट्रस्टेड अड्वाइजर थे वो इलेक्शन के बाद से गायब हैं दिविया स्पंधना लोगों को याद होगो किस तरह से मोधी के ओपर मीम बनाती थी किस तरह से कॉंग्रेज की सोशल मीडिया हैड थी मुझे बड़ा लग रहा है प्लीज अगर आपको भी बुरा लग रहा है तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में एफ दबाएं राहुल जी को रिस्पेक्ट देने के लिए बहुत गलत है और ये भी काफी उम्दा मीम थी sad मीम थी मुझे काफी बुरा लगा इस sad मीम को हम देंगे two and a half out of five रहुल गांड़ तो ये था इस हफ़ते का ये क्या बखवास है अगर आपको आज का एपिसोड पसंद आया तो प्लीज आज के एपिसोड को एक like दें एक thumbs up दें और मुझे बताएं कि आपका फेवरिट मीम इस हफ़ते का क्या था नीचे comment section में जरूर बताएं मुझे अगर आपको आज का एपिसोड पसंद आया तो प्लीज आज के एपिसोड को share भी करें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी दवाना बिल्कुल न भूले क्योंकि ये घंटी दवाने के बाद ही कई बार YouTube लोगों को बताता है कि कोई नया वीडियो निकल कर आया है तो घंटी दवाना बिल्कुल न भूले मैं आपको अगले एपिसोड में मिलूँगा और तब तक स्वास्त रहिए सुखी रहिए और फिर मिलेगे